अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यार, फिलहाल मैं एक बहुत ही प्यारी सी जगह पे खड़ा हूँ। प्यारा प्यारा सनसेट हो रहा है और मैं जल्दी से जा रहा हूँ यार कोई काम वगैरह ढूंढने अपने लिए, क्योंकि यार मैं कोई जॉब वगैरह नहीं करता और मेरे पास पैसों की कमी होती जा रही है दिन ब दिन। और यार जो पैसा मैंने पहले कमा रखा है वो सारा ख़त्म होने वाला है। जैसा कि आप लोग देख रहे हो मेरे पास एक प्यारी सी बुगाटी है, लेकिन इसकी हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब है गाइस, इसके ऊपर स्क्रैचेस वगैरह पड़े हुए हैं। तो मैं जल्दी से जाता हूँ यार कोई जॉब देखता हूँ आज अपने लिए। मुझे एक अच्छी सी जॉब ढूंढनी है जिसमें अच्छी खासी सैलरी हो और मेरा काम वगैरह चल सके, क्योंकि यार मैंने अपना घर चलाना है, फैमिली बनानी है आगे। तो जल्दी से जाते हैं यहाँ से और अपने लिए कोई जॉब ढूंढते हैं। मैंने ना गाइस आज सुबह ही ना सोशल मीडिया पर एक जॉब का ऐड देखा था, इलेक्ट्रिशियन की जॉब है। कोई बात नहीं यार, चले जाते हैं, जॉब कोई छोटी बड़ी नहीं होती, तो जाके कर लेते हैं यार, थोड़े पैसे मिल जाएंगे। मैंने कहा जाते हैं जल्दी से पता कराते हैं, तो वहाँ पर हो सकता है हमें इलेक्ट्रिशियन वाली जॉब मिल जाए, तो उसके बाद हम अच्छे खासे पैसे कमा लेंगे यार। जॉब भी अच्छी है, बंदा भी अच्छा है, बात करने से तो अच्छा ही लग रहा था, अब जाके पता लगेगा कि अच्छा है भी या नहीं। ऐसे ही अच्छा बन रहा था, कुछ लोग होते हैं यार ऐसे अच्छे बन रहे होते हैं लेकिन अच्छे होते नहीं हैं। तो फिलहाल हम लोग जल्दी से पहुंच जाते हैं और वो सामने ही बंदे की जो है वो दुकान है, पता नहीं क्या चीज़ है। आई थिंक ये तो मेन इलेक्ट्रिसिटी जहाँ से सप्लाई होती है पूरे सिटी को, ये वही जगह है गाइस। तो जल्दी से यहाँ पर जाते हैं और ये देखो काफ़ी सारे लोग पहले भी आए हुए हैं और ये एक मोहतरमा भी खड़ी हुई है। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
जी मैम, वो मैं यहाँ पे आया हुआ था जॉब देखने के लिए।
अंदर चलिए।
अच्छा चलें, बहुत शुक्रिया। तो गाइस जल्दी से अंदर चलते हैं और ये हम अंदर आ चुके हैं। यहाँ पर हमें काम वगैरह मिलेगा, पता नहीं फिर भी जॉब मिले या ना मिले। ये क्या लिखा हुआ है, W O R K work A S S N A N N electrician टीशन टीशन, ओ इलेक्ट्रिशियन। अच्छा अच्छा सही सही गाइस, ये यहाँ पे लिखा हुआ है वर्क एज एन इलेक्ट्रिशियन। अच्छा सही है, काम करना है, काम करना है गाइस, इलेक्ट्रिशियन की जॉब है। आप क्या समझ रहे हो गाइस, मुझे पढ़ना नहीं आ रहा था? पढ़ना आ रहा था गाइस, मजाक कर रहा था, आप लोगों को हंसा रहा था बस थोड़ा सा यार, आप लोगों को पढ़ा रहा था। ये मैं सोच रहा था आप लोगों को समझ नहीं आया होगा इसलिए पढ़ रहा था, बस सीधी सी बात है यार, थोड़ा फन कर रहा था। तो अभी काम की तरफ आते हैं गाइस, जल्दी जल्दी काम निपटाते हैं, फिर जाना भी है घर में, रेस्ट करना है यार। आप लोगों को पता है मेरे से ये फजूल काम नहीं होते, जल्दी जल्दी ख़त्म करते हैं यार इस काम को। चलो भाई ये लास्ट वाला ट्रांसफार्मर है गाइस, जिसे मैंने रिपेयर करना है, उसके बाद जल्दी से चलेंगे यार, इस जॉब को ख़त्म करते हैं। बोरिंग सी जॉब है, मज़ा नहीं आ रहा यार, सीधी सी बात है। निकलते हैं भाई, लीव करना है लीव करो भाई, जॉब करनी ही नहीं है, सीधी सी बात है। बाहर जाते हैं गाइस, डेढ़ सौ डॉलर कमा लिए यार इतनी जल्दी यार। सैलरी तो अच्छी है इसकी, लेकिन कोई बात नहीं यार, अभी मज़ा नहीं आ रहा था तो मैंने कहा यार सैलरी जाए भाड़ में, डेढ़ सौ डॉलर दो फिलहाल मैं जाता हूँ, ठीक है। और गाड़ी में बैठते हैं। ओके मोहतरमा मैं चलता हूँ, ठीक है।
हाँ ठीक है, जाओ जाओ।
हाँ दिमाग नहीं खाओ, फजूल बातें करते रहते हैं बस, अजीब लोग हैं।
चलो गाड़ी निकालते हैं गाइस जल्दी से। चलो भाई स्टार्ट हो गई है गाइस, मोड़ते हैं।
बाप की है?
अ, जी जी बाप के पैसों से लिए गाइस। इसको कैसे पता चला गाइस? शायद मैं टकरे मार रहा था गाइस। इतनी महंगी गाड़ी मैं खुद के पैसों से थोड़ा ही ले सकता हूँ यार, इतने पैसे नहीं है अभी मेरे पास, इसीलिए तो जॉब करने आया था। मैं पापा को बता दूंगा यार ये जॉब मेरे से नहीं होती, अजीब जॉब है यार, इतना काम करवाते हैं और पैसे इतने थोड़े देते हैं। मैं कोई अच्छी जॉब देखूंगा जिसमें थोड़ी इंजॉयमेंट हो यार, फन हो थोड़ा। तो जल्दी से जाते हैं यार, कोई नई जॉब देखते हैं। तो गाइस काफ़ी देर ढूंढने के बाद मुझे मिली है बस ड्राइवर की जॉब और मैं जा रहा हूँ यार ये बस ड्राइवर की जॉब करने, क्योंकि मेरी ड्राइविंग फुल हैवी है, तो ड्राइविंग करूँगा और पैसे कमाऊँगा। इजी सा काम है, जल्दी से चलते हैं भाई इस जॉब पर और गाड़ी स्टार्ट कर लेता हूँ। गाड़ी स्टार्ट क्यों नहीं हो रही गाइस? ये क्या हो गया यार, अ, फ्यूल ही नहीं है गाड़ी में गाइस, पेट्रोल ख़त्म हो गया। अब मैं क्या करूँ गाइस, मैं यहाँ से भाग के जाता हूँ और पेट्रोल पंप पे जाके यार कोई पेट्रोल वेट्रोल लाता हूँ, फिर इस गाड़ी को स्टार्ट करूँगा। तो जल्दी से जाता हूँ यार, जॉब पे भी जाना है। पापा मुझे नहीं छोड़ेंगे अगर ये गाड़ी यहाँ से चोरी हो गई। इतनी महंगी गाड़ी है ना गाइस ये, ये पापा मेरी जान निकाल देंगे अगर ये गाड़ी चोरी हो गई गाइस। भागता हूँ मैं यार, कहाँ पर मिलेगा अभी मुझे फ्यूल? ओ भाई ये देखो गाइस, ये कोई फ्रूट वाला है, इससे बात करते हैं। फ्रूट वाला ही नहीं है, फ्रूट लगा के गया हुआ है। यहाँ से आराम से कुछ खा पी लेता हूँ गाइस। ओ भाई इतने महंगे ये जूस बेच रहे हैं गाइस, खा भी नहीं सकते गाइस, ऊपर प्राइस लगी हुई है। और मैं इतना चोर इंसान नहीं हूँ गाइस कि मैं इसे चोरी करके ले जाऊँ फ्रूट्स वगैरह, नहीं तो ये सारे फ्रूट्स तो मैं आराम से खा जाता। फिलहाल जाता हूँ यार, कोई लिफ्ट ही दे दे। ये कौन सी जगह है गाइस? मैं जल्दी से टैक्सी वाले को बुला लेता हूँ, टैक्सी में जाता हूँ यार, जॉब करनी ज़रूरी है। फ़िलहाल मेरी गाड़ी ज़रूरी नहीं है गाइस, तो मैं टैक्सी वाले को कॉल करता हूँ और उसको बताता हूँ, आ जा भाई तू इधर। तो गाइस अभी हम टैक्सी का वेट कर रहे हैं। मैंने मोबाइल में यार लोकेशन लगा दी है, मुझे इस जगह पर पहुंचना है। अभी पता नहीं टैक्सी ड्राइवर आता है या नहीं गाइस, वेट तो कर रहा हूँ उसका। और टैक्सी ड्राइवर I think आ चुका है यार, कॉल ही नहीं कर सकते हम लोग उसको। कोई बात नहीं गाइस, टैक्सी वाला आ रहा है, टेंशन लेने की बात नहीं है। हम लोग कॉल काट देते हैं और मोबाइल को बंद कर देते हैं, अंदर रख देते हैं। भाई ऐसा खौफनाक सा एरिया है ना गाइस, कोई मोबाइल ही छीन के ना ले जाए। मैं वेट करता हूँ टैक्सी वाले का इसी जगह पर। टैक्सी वाला आ तो रहा है, अभी तक पहुंचा नहीं यार, बहुत टाइम लगा रहा है। बस आ गया, आ गया यार, आ गया, वो देखो आ रहा है, आसपास ही है यार। उसको मैं बताता हूँ यार, मेरी बुगाटी का भी कुछ कर दे यार। नहीं नहीं गाइस, दूर नहीं जाते, दूर नहीं जाते। आ गया, आ गया गाइस, टैक्सी वाला आ चुका है। जी भाई, जी जी बैठ रहा हूँ भाई, चलो भाई।
हाँ बैठ जा।
तो यार भाई मुझे ना एक ऐसी जगह पर ले जाओ, ठीक है, जहाँ पर ना मैंने जॉब करनी है, ठीक है भाई।
हाँ। तूने कहाँ जॉब करनी है?
जॉब नहीं करनी भाई, जॉब करनी है, ठीक है।
हाँ बोल, किधर ले जाऊँ?
यार भाई ये लगाया हुआ तो है मैप।
अच्छा ठीक है, ले जाता हूँ। हज़ार डॉलर देगा?
जी जी हज़ार डॉलर्स दे दूँ। हज़ार डॉलर्स भाई क्या हो गया, होश में तो हो।
हाँ तो तेरी जॉब इतनी दूर है।
नहीं यार जॉब इतनी भी दूर नहीं है यार भाई, इतनी पास तो जॉब है मेरी। ये देखो ये बस वाली जगह पर।
बस ठीक है ना, जा रहा हूँ, वरना मचा।
हाँ इधर लेके चले जाओ बस, ठीक है?
सिगरेट नहीं पीनी मेरी टैक्सी में, मैंने लिख के भी लगाया है।
ठीक है भाई, ठीक है। आप खुद ये धुआं फिर किधर से आ रहा है?
और बता।
आप खुद तो पी रहे हैं भाई।
हाँ तो ये मैं वेप पी रहा हूँ,
वाह भाई वाह, बड़े फ्लेक्स दिखा रहे हैं भाई वेप के। वेप नहीं कोई फ्लेक्स करने की चीज़ है यार, धुआं फूक रहे हैं आप, ऐसे गलत बात होती है सर, ऐसे नहीं करते।
मुझे नहीं सिखाया जाता।
अच्छा सर ठीक है, हम कौन होता है आपको सिखाने वाले हैं?
हाँ तू कौन होता है?
अच्छा अच्छा सर, जल्दी जल्दी लेके जाएं, दिमाग ना खाएं, सुबह से दिमाग घूम रहा है, नौकरी ढूंढ रहे हैं, दौर इतना मुश्किल आ गया, नौकरी मिलती नहीं है सर।
पढ़े हुए कितना?
दो क्लासें मैंने पढ़ी हैं भाई कि कोई अच्छी जगह पे नौकरी लग जाएगी, पर नौकरी नहीं लग रही यार, क्या फ़ायदा।
हाँ यार इतनी क्लासों पे तो दो सौ की नौकरी मिलेगी तुझे, वो भी मुश्किल से मिलेगी।
आपने क्या पढ़ा?
मैंने यार बीए किया हुआ है।
झूठ कितना बोल रहे हो यार, तुम्हें जैप जैप कह रहे हो, जॉब तुम्हें बोलना नहीं आता और बीए किया हुआ है, चांटे खाओगे ना मेरे से सीए हो जाएगा तुम्हारा।
देख मेरी बात सुन, अब मेरी टैक्सी ठोक रहा है, दलील गया बच्चे।
बस सही है, इलाज हो गया। तो गाइस अभी हम लोग जाते हैं और अपनी जॉब करते हैं, गेट एम्प्लॉयड। ठीक है, जल्दी से यार जॉब लग जाएगी हमारी अच्छी सी। और गाइस ये तो गवर्नमेंट जॉब है यार, मज़ा आ जाएगा, समझ रहे हो, करप्शन वरप्शन। उहुं। चलो खैर, चूज़ अ फ्लाइट। ठीक है जी, हमें फ़्लाइट चूज़ करनी है, कहाँ कहाँ हमारी बस जाएगी। ठीक है, तो गाइज मैं चूज़ कर रहा हूँ रूट टू द आउटस्कर्ट्स। तो जल्दी से अपनी जॉब को स्टार्ट करते हैं। हमारी जॉब स्टार्ट हो चुकी है, हमें मिली है एक प्यारी सी येलो कलर की बस जिसके ऊपर Grand RP का लोगो भी लगा हुआ है। यार मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है इस सर्वर में, आप लोग भी ज्वाइन कर लेना, सारे मिलके इस सर्वर के अंदर खेलेंगे, फैमिली बनाएंगे अपनी। हाँ, और मैं आप लोगों को बताता हूँ आप लोग इस फैमिली को कैसे ज्वाइन कर सकते हो। सबसे पहले आपने डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाना है। उसके बाद गाइज आप लोगों ने सेम सर्वर सेलेक्ट करना है जिसके ऊपर आप लोगों को रेड कलर का सर्कल नज़र आ रहा होगा, इसी सर्वर के ऊपर क्लिक करना है। जब ये हाईलाइट हो जाएगा उसके बाद गाइज नाम इंटर करके, जीमेल इंटर करके अपना अकाउंट बना लेना है। उसके बाद गाइज ऐसा डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, उसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो अभी गाइज डाउनलोड करने के बाद आप लोगों ने इंस्टॉल कर लेना है इस Grand RP के सेटअप को। इंस्टॉलेशन के बाद आपने Grand RP वाले आइकन पर क्लिक करना है। Grand RP लॉन्च होते ही सीधा प्ले का ऑप्शन आ रहा होगा, आपने सीधा प्ले पर क्लिक नहीं करना, आप लोगों ने सर्वर नंबर टू सिलेक्ट करना है, देन प्ले पर क्लिक करना है, क्योंकि अगर आप लोग सर्वर नंबर टू सिलेक्ट नहीं करेंगे तो फिर आप हमारे साथ नहीं खेल पाएंगे। सर्वर नंबर टू सिलेक्ट करने के बाद आप लोगों ने क्लिक करना है प्ले पर, और अब सेटअप खुद ही सारी नेसेसरी फाइल्स डाउनलोड करना स्टार्ट कर देगा। आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना है, ये आपकी इंटरनेट स्पीड पर डिपेंड करता है कि आप लोगों की ये फाइल्स कितने टाइम में डाउनलोड होती हैं। डाउनलोडिंग के बाद आप लोगों ने अपना जीमेल अकाउंट, पासवर्ड वगैरह डालना है जिस जीमेल के ऊपर आप लोगों ने Grand RP का अकाउंट बनाया था। उसके बाद आप लोगों ने लॉग इन पर क्लिक करना है और आप लोग गेम के अंदर आ जाएंगे और फिर आप लोग अपना कैरेक्टर कस्टमाइज कर सकते हैं, जॉब्स कर सकते हैं, हमारे साथ खेल सकते हैं। तो अब मैं आप लोगों को बताता हूँ गाइज आप लोग हमारी फैमिली कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। जब आप लोगों की गेम स्टार्ट हो जाएगी उसके बाद आप लोगों ने एम प्रेस करना है। एम प्रेस करने के बाद फैमिली के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है।
फैमिली के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद वहाँ पर आप लोगों को एक सर्च का ऑप्शन नज़र आएगा, उसके ऊपर आपने सर्च करना है Radiator 076। उसके बाद गाइज आप लोगों के सामने कुछ ऐसी फैमिली शो होगी, तो उसके बाद आप लोगों ने ज्वाइन के बटन के ऊपर क्लिक करना है और आप लोग हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे गाइज। तो जल्दी से जाओ गाइज, रजिस्ट्रेशन करो, अपना अकाउंट बनाओ, डाउनलोड करो और आ जाओ हमारे साथ खेलने। तो फिलहाल के लिए गाइज बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। फिलहाल यार एक बस स्टार्ट क्यों नहीं हो रही? ओ गाइस ये क्या हो गया? ओ नो यार, नई नवेली बस ख़राब हो जाएगी यार, फिर मैं क्या करूँगा यार, अब इसके पैसे देने पड़ेंगे, पैसे नहीं है मेरे पास गाइस इतने। मजाक कर रहा हूँ गाइस, मेरे पास एट Million Dollars हैं और ये सारे मैंने पता है कैसे कमाए हैं, मेहनत से कमाए हैं गाइस। जॉब करता था, दिन रात मैंने मेहनत की है, जॉब की है, उसके बाद ये पैसे कमाए हैं। फिलहाल अभी हम लोग जाते हैं यार, पहुंचाना है पैसेंजर्स को, तो जल्दी से अपनी बस को निकालते हैं। और सामने आप लोग देख रहे हैं ये ग्रीन ग्रीन से बने हुए हैं चेक पॉइंट्स, ये हमें जो है गाइस चेक पॉइंट्स के ऊपर से गुजरना है, नहीं तो हम लोग इस जॉब से निकाल दिए जाएंगे। फिलहाल कोई पैसेंजर नहीं है तो हम लोगों को पैसेंजर्स उठाने हैं, गांव से सीधा लेके आना है उनको शहर। तो जल्दी से यार इस बस को लेके जाते हैं, उन पैसेंजर्स को लेके आना है गांव से सीधा शहर। यार पैसा वैसा इस काम में बहुत है, लेकिन यार ज़्यादा पैसा वो कमा रहे हैं जिनकी ये ट्रैवल एजेंसी है गाइस, ज़्यादा पैसे तो वही कमा रहे हैं, उनकी अपनी बसें हैं और अच्छा खासा पैसा छाप रहे हैं यार। लेकिन ये है हम लोगों को तनख्वाह भी अच्छी दे रहे हैं यार, ऐसी बात भी नहीं है। तो जल्दी जल्दी बस भगाता हूँ, बहुत दूर जाना है यार, रात तो हो ही जाएगी, शाम तो हो रही है, वैसे ही बहुत प्यारा मौसम है, ठंडी हवाएं चल रही हैं। बस की मैंने खिड़कियां भी खोल दी हैं, ठंडी ठंडी हवाएं भी आ रही हैं मुझे गाइस। और जल्दी से मैं भाग भाग के पहुंचता हूँ, भाग के नहीं मतलब बस के अंदर बैठा हूँ तो यार भागूंगा कैसे गाइस, कितना फनी और कितना सोचता हूँ मैं गाइस। जल्दी से पहुँचते हैं फ़िलहाल। और ये देखो यार मेन चेक पॉइंट आ गया हाईवे का, और यहाँ पर हम लोगों को अपनी बस चेक करवानी है और पुलिस वाले भी साथ ही जा रहे हैं, तो ज़्यादा ध्यान से काम करना है यार। जॉब कर रहा हूँ यहाँ पे, शहर में वैसे भी नया हूँ, अगर फंस फंस गया ना तो बहुत ज़्यादा काम ख़राब हो जाएगा। चलो भाई इस साइड से निकाल लेते हैं अपनी बस को। और पुलिस वाले देखो खुद तेज़ी में भगा रहे हैं यार, लेकिन हमारे लिए, हमारे लिए कह रहा हूँ, हमारे लिए रूल्स बने हुए हैं। मेरी ज़ुबान फिसल रही है गाइस, आग लगी हुई है वो देखो गाइस। एक मिनट यार रुको यार, एक मिनट मैं देख के आता हूँ ये आग किधर लगी हुई है, ये क्या सीन है यार। ओहो ये क्या हो गया यार, ओ भाई
आग लग गई, आग लग गई।
क्या हो गया भाई, ये क्या हुआ है?
अंदर मेरा दोस्त है यार, उसको निकाल के ले आओ।
अच्छा मैं लेके आता हूँ यार उसको, एक मिनट गाइस, मेरा ख्याल है हमें इनकी हेल्प करनी चाहिए। ओ नो ये देखो यार, ओ गाइस मुझे गाड़ी में बैठना चाहिए, मैं नहीं बचा सकता यार इनको, ये आग वगैरह बुझ जाएगी यार, कोई बंदा नहीं अंदर, झूठ बोल रहा है वैसे ही, नहीं तो चीखों की आवाज़ आती।
चलो भाई गाड़ी के अंदर तो गाइस मैं बैठ गया हूँ। खैर जो भी है भाई, आग लगी हुई है तो हम क्या करें गाइस, मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं जॉब करने आया हूँ यार। जल वल जाऊँ तो यार खामा खा में नया मसला शुरू हो जाएगा। जल्दी से भागते हैं यार, बस भगाते हैं गाइस। फिर वही बात कर रहा हूँ गाइस, कितना फनी हूँ मैं गाइस। ओ नो, जल्दी से जाते हैं सामने की तरफ। देखो ये चेक पॉइंट ले लिया और पहुँचते हैं गाइस अभी गाँव। ओ, ये देखो यार गाड़ी वाले ने टक्कर मार दिया यार, ये कोई तरीका नहीं है गाइस, बस ड्राइवर की कोई इज्जत नहीं है क्या शहर के अंदर। जल्दी से पहुँचता हूँ यार गाँव, वहाँ पर मेरी इज्जत बहुत ज़्यादा होने वाली है गाइस। तो गाइस मैं चलते चलते काफ़ी दूर आ चुका हूँ, काफ़ी प्यारा मौसम हो रहा है, रात भी हो चुकी है, ठंडी हवाएं चल रही हैं, बट अभी तक मुझे गाइस एक कस्टमर भी नहीं मिला। बस ये लोग मुझे घुमा रहे हैं, बोल रहे हैं आप इधर जाएं उधर जाएं, फलां बस स्टॉप पे रुक जाना, वहाँ पर आपको बहुत सारे पैसेंजर्स मिल जाएंगे। बट मुझे अभी तक एक भी पैसेंजर नहीं मिला। कोई बात नहीं, लेकिन गाइस हम लोग यहाँ पर साइड पे रुकते हैं और खाना वाना खा लेते हैं। काम पे जा रहे हैं तो यार इस जॉब से भी कहीं हमें निकाल ना दें। ये जॉब वैसे मेरी फेवरेट है क्योंकि यार मैं वेदर को एंजॉय कर रहा हूँ। बर्गर वगैरह भी रास्ते पे मैंने ले लिए थे तो वो भी खा लिया यार, काफ़ी मज़ा आ रहा है। रात भी हो चुकी है, बट ये खौफनाक जगह है यार, आप लोग देखो बादल भी आए हुए हैं, काफ़ी प्यारे प्यारे माउंटेन्स हैं, उसके अलावा ठंडी हवाएं हैं, प्यारे प्यारे दरख्त हैं और यार क्या ज़बरदस्त तारे नज़र आ रहे हैं आसमान के अंदर। तो गाइज़ मुझे ना अभी नींद आई हुई है काफ़ी ज़्यादा, लेकिन फिर भी मैं इतनी मुश्किल से ड्राइविंग कर रहा हूँ ना, आंखें खोल के बैठा हुआ हूँ। इतनी रात को ड्राइविंग करना गाइज़ बिल्कुल आसान बात नहीं है, बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है, बट फिर भी पैसे कमाने हैं तो यार मेहनत तो करनी पड़ेगी। अभी मैं जल्दी से बस को मोड़ लेता हूँ और भाई एक्सीडेंट ना हो जाए गाइज़, आराम आराम से चलानी चाहिए। और अब हमें कुछ पैसेंजर्स मिल चुके हैं गाइज़, कुछ पैसेंजर्स आ चुके हैं हमारे पास, तो जल्दी से चलते हैं गाइज़। इस रूट को हम लोगों ने ख़त्म करना है। तो फ़िलहाल मेरे साथ एक भाई हैं। जी भाई क्या हाल है आपका? ठीक है
जी ठीक ठाक, आप सुनाएं।
जी। इतनी रात को कहाँ जा रहे थे आप?
यार अभी नानों के घर से आ रहा था।
अच्छा नानों के घर से आ रहे थे, सही सही।
हाँ।
तो यहाँ पर छुट्टियाँ मनाने आए थे क्या?
हाँ यार, शहर से छुट्टियां मनाने आया था नानों के घर।
अच्छा अच्छा, शहर से आए थे गांव में, ठीक है, नानों के घर, सही सही।
हाँ।
आपकी नानों गांव में रहती हैं, क्या बात है, क्या बात है।
जी यार।
और सुनाएं ज़िंदगी कैसी जा रही है जी?
क्या सुनाएं जी। ज़िंदगी अच्छी जा रही है। अब मैंने कहा रात को ही आ जाता हूँ, सुबह जॉब पे जाना है।
ओहो जी, मैं भी जॉब करता हूँ, ये बस ड्राइवर की।
हाँ हाँ, आपकी तो जॉब बहुत मुश्किल होगी, रात रात को ड्राइविंग करनी पड़ती है।
बिल्कुल बिल्कुल इसी तरह सर।
अब मैं तो जाता हूँ, मैं तो यार वेल्डिंग करता हूँ।
आप क्या जॉब करते हैं? अच्छा वेल्डिंग जॉब करते हैं, सही सही, क्या बात है।
हाँ, पैशन है यार एक।
अच्छा जी जी बिल्कुल, बिजनेस करते हैं ना, ऐसी बात।
हाँ, कलाकारी है। जी। रोक पीछे बस स्टॉप है।
ओ पीछे बस स्टॉप था। जी जी जी, आप मुझे नहीं बताएंगे, मेरा काम है तो मैं कर लूँगा, सही है।
हाँ चलें, आप करें, ठीक है। ये मेरे ख्याल से कस्टमर आ रहे हैं आपके हैं।
जी जी, और भी बंदे आ रहे हैं सर जी।
रात को फिर आप पैसे ज़्यादा लेते होंगे।
जी बिल्कुल, रात को तो फिर डबल हो जाते हैं ना पैसे।
हाँ बस बेईमानी कर रहे हैं।
अ- अरे बेईमानी की कौन सी बात है भाई, क्या हो गया?
सही बात है वैसे, लोग नाइंसाफ़ी करते हैं, मजबूरी का फ़ायदा उठाते हैं।
नहीं नहीं सर देखें इतना अंधेरा है, सीधी सी बात है, मैं अपनी जान को ख़तरे में डाल के बस चला रहा हूँ। कोई डाकू आता है, कोई जानवर आता है तो हमारी क्या हालत होगी, हम तो मर जाएंगे ना सर।
हमारी कोई हालत नहीं होगी, तुम्हारी सारी हालत होगी। मैं तो बस बंद करके बैठा हूँ।
अच्छा ये करेंगे फिर आप, चलें कोई बात नहीं, देखते हैं।
अच्छा बताओ शहर तक कितना किराया हो जाएगा?
शहर तक तीस चालीस हज़ार हो जाएगा आपका।
तीस चालीस हज़ार? भाई इतने में मैं नई बाइक ले लूँ और ख़ुद चला जाऊँ।
जी। अच्छा अच्छा चलें चलें दस हज़ार बस, इससे ज़्यादा कम नहीं करूँगा मैं।
दस हज़ार?
जी जी।
यार माना कर, आजकल तो पाँच हज़ार में डेवो बस जाती है।
डेवो बस जाती है, आप उस पर चले जाएं मेरे भाई।
यार मान ले पाँच हज़ार में।
चलो ठीक है, ले जाता हूँ यार इसको।
हाँ कुछ जायज़ रेट रखा करो यार, कोई बात किया करो करने वाली।
देखें मैं जैज़, टेलीनॉर, जोंग सब रख लूँगा, ठीक है, लेकिन <laughs> मसला ये है मेरे भाई कि इतनी कीमत में जो है ना कोई भी नहीं लेके जाएगा आपको, ठीक है।
हाँ। अच्छा ठीक ठीक।
हाँ तो गाइस अभी जल्दी से इस पैसेंजर को शहर लेके जाते हैं। बहुत ही लंबी दूर की सवारी मिल गई हम लोगों को। इसके अलावा एक और भाई भी हैं तो उनको भी छोड़ के आते हैं। आपने किधर जाना है भाई? आपने भी शहर जाना है?
जी मैंने भी शहर जाना है।
तो गाइस इसको भी शहर छोड़ के आते हैं। कितने पैसे देंगे भाई आप?
मैं दूंगा दस हज़ार।
दस हज़ार, क्या बात है।
हाँ मैंने दूध के कैनल रखे हुए, शहर में जाके बेचूंगा।
तो हाँ ये ध्यान करना यार, दूध बस में नहीं गिराना, किराए की बस है, ठीक है।
अच्छा अच्छा नहीं रहता है।
तो गाइस जल्दी से बस को मोड़ते हैं, हम लोगों ने गलत रास्ता चूज़ कर लिया है।
कभी दूध मंगवाना हो ना, खालिस दूध देता हूँ, मेरे से मंगवा लेना।
ठीक है ठीक है भाई। तो मैं तो गाय का दूध पीता हूँ भाई।
हाँ मैं भी गाय के ही लाता हूँ।
अच्छा अच्छा, आपने कहा दूध देते हैं, चलो कोई बात नहीं, चले मैं वो आपको बता दूंगा। तो गाइस जल्दी से बस को मोड़ते हैं एक साइड पे, और ये आप लोग देख ही रहे हैं ये रूट सामने की तरफ जो जा रहा है, हम लोगों ने इसी पे जाना है। जी जी भाई, क्या हुआ?
ओ भाई देख के चलाना, सो ना जाना, ऐसे एक्सीडेंट करवाओगे हमारा।
नहीं नहीं मैं बातें कर रहा हूँ अपने दोस्तों के साथ यार।
हैं आपके दोस्त जिन्नों से दोस्ती तो नहीं कर ली?
हाँ जी, नहीं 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 मेरे भाई, नहीं नहीं, बस ये मेरे दोस्त है ना, उनके साथ बात करता हूँ, वीडियोस बनाता हूँ यार बस।
अच्छा यूट्यूबर हो
जी जी जी।
या टिकटॉकर हो?
नहीं यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड करता हूँ। ये एक बस स्टॉप आ गया, रुके इधर से बंदा पिक कर लेते हैं।
अच्छा ये दरख्त के नीचे यार कहाँ बस स्टॉप आ गया गलत जगह में।
नहीं इधर बंदे आते हैं ना गांव से।
अच्छा
हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपका? ठीक है जी जी मैं ठीक, आप सुनाएं क्या हाल है? जी मैं भी ठीक हूँ। मैं कहना सी कि आप मुझे लेकर जाए ना। किधर लेकर जाएं भाई? शेर लेकर जाए ना, शेर। हाँ उधर मैं नौकरी ढूंढूंगा। चलें ठीक है, नौकरी ढूंढना जो भी है यार। ये देखो नौकरी के लिए भी शहर में जा रहे हैं।
भाईजान इतनी रात को क्यों जा रहे हो आप नौकरी ढूंढने?
अरे, रात को जा रहा हूँ यार, सुबह के टाइम पहुँचना होता है ना उधर।
हाँ सुबह नाश्ता करके निकल जाते यार।
यार तू मुझे नहीं बताना, तू क्यों जा रहे हैं रात के टाइम?
यार मैंने तो सुबह जाके दूध बेचना है।
अच्छा अच्छा, दूध बेचते हो, सही है सही है। आपने कहाँ जाना था भाई? बस यार मेन शहर में छोड़ देना, लॉस सैंटोस नाम है उसका। जी जी, लॉस सैंटोस नहीं, लॉस सैंटोस नाम है उसका। चलें खैर जो भी है यार, अजीब मज़ाहिया लोग मिल गए हैं गाइस मुझे। तो इन लोगों को गाइस जल्दी से पहुंचाते हैं शहर, इनके अजीब अजीब काम है।
वैसे प्यारा गाँव है यार, छोड़ के जाने के दिल नहीं कर रहा।
हाँ भाई गांव तो बहुत प्यारा है, मुझे खुद गांव बहुत पसंद है, इसीलिए तो यार मैंने जॉब चूज़ की है बस ड्राइवर की। सारी दुनिया घूमता रहता है बंदा, मज़ा ही आ जाता है यार। पैसे अलग कमाओ, एंजॉयमेंट अलग करो।
हाँ
हैं
सही बात है, सही बात है भाई जी।
अभी फ़िलहाल हम लोग हाईवे पे आ चुके हैं गाइस, जल्दी से गाड़ी भगाते हैं। आप लोग देख ही रहे हो यार, बस फुल स्पीड में चल रही है और तीन पैसेंजर्स मुझे मिल गए हैं और तीनों से गाइस मैं दस दस हज़ार रुपये लूँगा और भाई तीस हज़ार रुपये मेरे एक रात में पक्के हैं।
मेरे से तो पाँच हजार थे।
तेरे से पाँच हज़ार किधर था? दस हज़ार तो तूने बोला है भाई।
हाँ हाँ चल पाँच हजार ले लेना, कुछ नहीं होता।
नहीं नहीं ऐसे नहीं होगा। ओ भाई मैं तो एक हज़ार तो इतने नहीं देने। ओ भाई क्या बोल रहे हो यार, एक हज़ार से ऊपर।
हाँ मैं पाँच सौ तो थे नहीं देने।
मैं तुम लोगों को ठीक करता हूँ, एक बार ही पहुँचने दो, मैं बस को नीचे गिराता हूँ पहाड़ों से। दे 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 देंगे यार, बच्चे क्या हो गए। हाँ ठीक है ना, ये देने हैं पैसे।
क्या हो गया यार, बीस हजार दे देंगे।
हाँ देखो गाइस इनकी हालत टाइट कर दी है मैंने।
बस रुकण दे फिर तेन दसना।
चलो मैं एक बारी साइड पे मार देता हूँ दीवार में गाइस, टेंशन की बात नहीं है। मारूँ दीवार में? ए, ए, नहीं, नहीं नहीं मेरा भरा नहीं, क्या करना है पे वो चंड कैसे।
नहीं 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 यार, दूध दूध गिर जाएगा।
तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं वापस से हाईवे पे और जल्दी से निकलते हैं इस हाईवे से। जी जी भाई ज़रा जल्दी करें, ज़रा जल्दी पहुँचा दो भाई। जी जी जल्दी पहुँचा रहा हूँ, बस थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। यहाँ पर आराम आराम से निकालनी पड़ती है क्योंकि पुलिस होती है, तो आप लोगों को पता है गाइस जहाँ पर पुलिस होती है तो वहाँ पर रूल्स फॉलो ना करे ना अगर बंदा, तो फिर बहुत ज़ोर ज़ोर की लाठियाँ भी पड़ती हैं। तो इसीलिए यार यहाँ से तो हम लोग आराम आराम से निकल जाएंगे। और सामने आखिरी वाला चेक पॉइंट है, सीधा बस स्टॉप भी आने वाला है आगे। इन लोगों को मैं वहीं पर ड्रॉप कर दूंगा। पहले ही दो पैसेंजर्स को मैं ड्रॉप करके आ गया हूँ और ये लास्ट वाला बच गया है। जी जी भाई बस ज़रा जल्दी उतार दो ना, मेन सिटी जो होता है ना सेंटर के अंदर, ठीक है वहाँ भी उतार दें। ठीक है ठीक है भाई, जहाँ पे आपने उतरना होगा वहाँ पर आप उतर जाइएगा, ठीक है। तो गाइज़ अभी जल्दी से इसको छोड़ते हैं और आज की हमारी जॉब गाइज़ इतनी ही। थोड़ी सी मैं सोच रहा हूँ गाइज़ अपने लिए वेपन्स वगैरह बाय कर लूँ, क्योंकि इतने सुनसान एरियाज़ में मैं जाता हूँ तो हो सकता है यार कोई बंदा मुझे लूट ही ना ले, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा डाकू शाकू रहते हैं। जी जी भाई वो बहुत ख़तरनाक एरिया है, सच बता रहा हूँ। जी जी भाई वो तो मुझे समझ आ गई थी, आज मैं गया हूँ ना जंगल में, ऐसे ऐसे लोग मैंने देखे हैं वहाँ पर घूम रहे हैं गन्स लेके और आपस में लड़ाइयाँ शड़ाइयाँ हो रही हैं। तो मैंने कहा ऐसे ही गोली वोली मुझे मार देंगे, तो मैंने कहा यार अपने लिए एक गन वगैरह रखनी ज़रूरी है, तो गन रख लूँगा यार, सोच रहा हूँ। नहीं नहीं भाई पुलिस भी तो होती है ना, पुलिस भी तो हिफाजत कर रही है।
वो बात ठीक है, लेकिन पुलिस हर जगह तो नहीं होती, जंगल्स में तो पुलिस नहीं है ना। जंगल्स, जंगल्स क्या होता है भाई? जंगलात होते हैं। जी भाई वो इंग्लिश बोल रहा था। बड़ा है तू अंग्रेज़। चलो बस मुझे इधर ही उतार दो। ठीक है भाई ओके, आप उतर जाओ। तो गाइस अभी हम लोग वापस जाने वाले हैं यार, इस बस को वापस करते हैं जिस कंपनी की ये बस है, क्योंकि यार वो ट्रैवल एजेंसी वाले मेरे घर पे आ जाएंगे इस बस को वापस लेने। मैं सोच रहा था अभी मैं घर जाके सो जाऊं, क्योंकि यार मुझे सच में बहुत ज़्यादा नींद आ रही है गाइस, और सच बोल रहा हूँ, इतनी रात को वीडियो बना रहा हूँ गाइस, सच में बहुत ज़्यादा नींद आ रही है। तो जल्दी से गाइस इस बस को पहुँचाते हैं, तो उसके बाद हम लोग यार सोने चले जाएंगे। तो जल्दी से गाड़ी को मोड़ देता हूँ एक साइड पे, और ये आ चुकी है भाई हमारी ट्रैवल एजेंसी, जहाँ पर यार ये सारी बसें आकर खड़ी होती हैं। तो I think मुझे बस को मोड़ लेना चाहिए और स्क्रैच आ जाएगा यार ऐसे तो बस पे। तो मैं एक साइड पे लेके जाता हूँ और यहाँ से वही उतर जाते हैं। चलो गाइज़ आज का हमारा काम तो फिनिश हो चुका है। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और उसके अलावा गाइज़ अगर आप लोग भी हमारे साथ ये गेम खेलना चाहते हो तो जल्दी से जाओ यार, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसके ऊपर जाके रजिस्टर करो, अपना अकाउंट बनाओ और आ जाओ भाई Grand RP के अंदर हमारे साथ मिलकर खेलने के लिए। तो बस गाइज़ आज की वीडियो के लिए इतना ही। मैं मिलता हूँ आप लोगों से एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।